चने के dal ka paratha, कचौड़ी, ये सब तो आपने कई बार बनाया और खाया होगा। क्या आपने कभी चने की दाल की रोटी बनाई है इस तरीके से? अगर नहीं बनाई है तो मेरे कहने पे एक बार इस रेसिपी को try ज़रूर करिएगा, मज़ा आ जाएगा खा करके। Hello foodies, welcome to Rasoi ka Swaad. कैसे हैं आप सब? होप करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। अपना और अपनों का ख्याल रखिए। अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और रेसिपी पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करिएगा। चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए हमने सबसे पहले चने की दाल ले ली है। इस चने की दाल को चार घंटे के लिए भिंगाएंगे और इसके बाद बिना पानी डाले एकदम सूखा पिस लेंगे। आटा बिल्कुल नॉर्मल जैसे हम रोटी का आटा सानते हैं बिल्कुल वैसे ही सानेंगे। थोड़ा सा नमक डाल दीजिए और सॉफ्ट सा आटा लगा दीजिए। तो इसके आटे में हमें कोई भी मोयन वगैरह नहीं डालना है क्योंकि हमें इसकी रोटी बनानी है, पराठा या कचौड़ी नहीं बनानी है। आटा गूंथने के बाद इसको रेस्ट करने के लिए रख देंगे। जब तक ये रेस्ट करता है तब तक हम अपनी आलू मटर टमाटर की सब्जी बना लेते हैं। और ये देखिए क्या रसीले टमाटर दिख रहे हैं ना, ये मेरे गार्डन के हैं। कितने अच्छे ये टमाटर दिख रहे हैं और मेरे यहाँ छत पे ये हुए हैं टमाटर। और बस इसमें से हम फटाफट से टमाटर ले लेंगे और बहुत ही जल्दी हमारी ये सब्जी बन करके तैयार होगी। आप भी एक बार इस तरह से सब्जी बना के ज़रूर देखिएगा। कुकर में डाल देंगे दो चम्मच मस्टर्ड ऑयल। जैसे ही तेल गर्म होगा इसमें जीरे और हींग का तड़का लगा लीजिए। एक चम्मच डाल दीजिए इसमें अदरक हरा मिर्ची का पेस्ट। और अगर आप लहसुन प्याज डालते हैं तो इसमें लहसुन प्याज भी फ्राई कर सकते हैं इस टाइम। फिर हम आ, मटर, आलू और टमाटर ये तीनों चीज़ें एक साथ ही डाल देंगे और तेज़ आंच पे पाँच से छः मिनट के लिए इसको भून लेंगे। इसमें हमें बहुत ज़्यादा कुछ भी मसालों की ज़रूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा चलाने भूनने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन सब्जी बहुत ही स्वाद की बनेगी। पाँच छः मिनट ऐसे ही चलाने के बाद इसमें हम थोड़े सूखे मसाले डाल देंगे। बिल्कुल बेसिक मसाले, हल्दी, मिर्चा, गरम मसाला, धनिया पाउडर, ये आप अपने स्वाद के हिसाब से डाल लीजिएगा। मैंने आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाला, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, स्वाद के हिसाब से नमक। अब इसको फिर से तेज आंच पे पाँच से छः मिनट के लिए इन मसालों के साथ हम भून लेंगे और बस इसके बाद गर्म पानी डालेंगे। पानी थोड़ी से थोड़ा ज़्यादा रखिएगा क्योंकि जो रोटी हम बनाने जा रहे हैं उसके साथ थोड़ा हल्के मसाले वाली और थोड़ी सी ग्रेवी वाली सब्जी ही ज़्यादा अच्छी लगती है। बस ध्यान रखिएगा कि इसमें गर्म पानी ही डालिएगा। जैसे मैं अपनी वीडियोस में हमेशा ही आप लोगों को बताती हूँ कि कोई भी ग्रेवी वाली सब्जी अगर आप बनाने जा रहे हैं तो उसमें गर्म पानी डालिए, जिससे उसका कुकिंग प्रोसेस मेंटेन रहता है। इसको बस प्रेशर लगा देंगे, तीन से चार सीटी हम प्रेशर लगाएंगे और जब प्रेशर बिल्कुल रिलीज़ हो जाएगा तब हम खोल करके देखेंगे और देखिए क्या शानदार सा कलर आया है। खूब ढेर सारी धनिया की पत्ती डाल दीजिए और एक दो आलू इसी में फोड़ दीजिए, जिससे कि रसा जो हमने लगाया ना, जो ग्रेवी है वो थोड़ी सी बैलेंस हो जाए। बस इस तरीके से फोड़ लीजिए। चलिए हमारी सब्जी तो बन करके तैयार हो गई है। अब हम अपनी स्टफिंग की तैयारी करते हैं। तो हमारी जो चने की दाल है वो बिल्कुल पिस चुकी है और ध्यान रखिएगा आपने चने की दाल को बिना पानी के पिसा हो, पानी बिल्कुल भी उसमें नहीं होना चाहिए, एकदम सूखी सी होनी चाहिए जैसी ये दिख रही है। इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच जीरा, जीरा बहुत ज़रूरी है, ज़रूर से डालिएगा। आधा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे और एक चौथाई चम्मच हम डाल देंगे गरम मसाला, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और इसके बाद स्वाद के हिसाब से इसमें नमक डाल दीजिए। थोड़ा सा इसमें हम काला नमक डालेंगे, ढेर सारी हींग डालेंगे। हींग का स्वाद इसमें बहुत अच्छा आता है और साथ ही साथ डाइजेशन में भी अच्छा होता है। और इसमें हम एक बड़ा चम्मच अदरक हरा मिर्ची का पेस्ट डाल देंगे। अगर आप लहसुन खाते हैं तो यहाँ पे आप लहसुन भी पिस करके डाल सकते हैं। धनिया की पत्ती डाल देंगे, सारी चीज़ों को मिलाएंगे और हमारी स्टफिंग बन करके तैयार है। अगर आप प्याज खाते हैं तो प्याज को भी आप चॉप करके डाल सकते हैं, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि प्याज हम डालेंगे और नमक के कांटेक्ट में आकर के वो पानी छोड़ने लगता है, तो फिर धीरे-धीरे करके ना ये स्टफिंग जो है वो काफ़ी मतलब पानी सी हो जाती है, तो भरने में बहुत दिक्कत होती है। तो आप चाहें तो केवल लहसुन पीस करके इसमें डाल सकते हैं। रोटी से थोड़ी सी बड़ी लोई हम लेंगे और इसके बाद जिस तरीके से हम स्टफ्ड पराठा बनाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से स्टफ़ करेंगे। तवे के ऊपर दोनों साइड से धीमी आंच पे इसको सेकेंगे। अब हमें कोई भी काम तेज़ आंच पे नहीं करना है, धीमी आंच पे ही बहुत अच्छी तरीके से इस रोटी को हमको हर तरफ से सेक लेना है। पहले तवे पे अच्छी तरह से सेकेंगे और उसके बाद गैस के ऊपर जिस तरीके से दिखाया जा रहा है बिल्कुल उसी तरीके से अच्छी तरीके से इसको सेक लेंगे। लीजिए, हमारी बहुत अच्छी रोटी बन करके तैयार है। इस पर कोई घी तेल नहीं लगाया जाता है, बस ये ऐसी ही आलू मटर टमाटर की सब्जी या मिर्चे के अचार के साथ सर्व की जाती है। तो मिर्चे के अचार की रेसिपी अगर आप लोगों को देखनी है तो वो आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी, और अगर आपको ये लहसुन प्याज वाली भी रोटी देखनी है तो वो भी रेसिपी आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी। तो लीजिए, हमारी बहुत ही देसी स्टाइल की बिल्कुल यूपी वाली थाली गांव वाली बन करके तैयार है। बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही अच्छी है। तो मेरे कहने पे एक बार ये रेसिपी ज़रूर try keriye ga, फिर आप कहिएगा कि वाह रुचि आपने क्या रेसिपी सिखाई है। तो होप करती हूँ कि आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो ज़रूर से try keriye ga, like comment और शेयर करिएगा। फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.